नमस्कार, lead India Publishers Association में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। नाम में क्या रखा है ऐसा बहुत से लोग कहते हैं, लेकिन सच ये है कि नाम में ही सब कुछ रखा है। नाम से आपकी प्रतिष्ठा जुड़ी होती है और जब आप उस नाम को लेकर कुछ अच्छे काम कर लेते हैं तो वो नाम आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है। खास करके जब जब आप उस नाम से कोई मीडिया या किसी समाचार पत्र या फिर न्यूज़ वेब पोर्टल को चला रहे हों तो नाम को बहुत सोच समझ कर रखना चाहिए। ये विषय आज हम इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि इस वक्त हजारों की तादाद में जो है यूट्यूब और website हैं जो कि न्यूज़ की तरह काम कर रहे हैं, तो उनका सीधे-सीधे क्लैश होता है जो रजिस्टर्ड मीडिया है उनके साथ। तो जो नाम है, जब हम उस नाम को रखते हैं तो कई बार पॉपुलर मीडिया की तर्ज पर हम रख लेते हैं और नाम की सिमिलैरिटी उन टीवी चैनल्स से हो जाती है। जैसे बहुत सारे लोग india tv या फिर न्यूज़ Aaj Tak या फिर इसी तरह से जितने भी भारत टीवी, भारत समाचार, इस तरह से ही नामों को रख रहे हैं। मजबूरी भी है ना, समाचारों के अंदर ऐसे ही नामों को लेना पड़ता है, लेकिन आपको कोशिश ये करनी चाहिए कि आपको अपने नाम को एकदम से यूनिक चुनना चाहिए, ताकि अगर कभी आपके साथ में किसी से भी रजिस्टर्ड मीडिया की बात नहीं, कोई भी ऐसा क्लैश आपके सामने ना आए कि भाई ये नाम तो हमारा है और आपने अपनी करी कराई मेहनत को फिर बाद में उसके आगे छोड़ देना पड़े। तो अब आप कैसे इसको नाम रखने की सावधानी बरतें? सबसे पहले आप दो तीन तरीके से समझ सकते हैं कि आपका नाम यूनिक है कि नहीं। जब आप किसी भी website का registration कर रहे होते हैं, यानी कि डोमेन बुक कर रहे होते हैं, तो वो कुछ एक्सटेंशंस होते हैं, जैसे डॉट कॉम होता है, डॉट इन होता है, डॉट ओ आर जी होता है, डॉट नेट होता है। सबसे प्राइम जो डोमेन होता है वो डॉट कॉम होता है। लेकिन अगर मान लीजिए आपने अपना नाम रखा और वो नाम किसी डॉट कॉम से ऑलरेडी चल रहा है, तो आप समझिए कि आप सेकंड है और आपको फिर उसके प्रायर यूज़र आप नहीं हैं, तो उस नाम को कोशिश कीजिए कि अवॉइड कर दें, या फिर आपका बहुत पसंदीदा नाम है या कोई ऑप्शन ही नहीं है तो उसके अंदर फिर भी कुछ फेरबदल करें। जैसे आप एग्जाम्पल के तौर पे हम ले लेते हैं कि आपने भारत नाम रखा, तो भारत के आगे आप फिर द भारत कर सकते हैं या फिर भारतवर्ष कर सकते हैं, या फिर इसी तरह से नाम को कुछ ना कुछ एडिशन और सबमिशन आपको करना चाहिए और करना ही आपके हित में होगा। दूसरी बात, ये तो हुआ कि website के बारे में आपने कैसे पता किया, डोमेन से पता चल गया। दूसरा, जब आप MSME registration कराएंगे उसका, क्योंकि अभी आप मीडिया के तौर पे रजिस्टर्ड नहीं हो पाएंगे, कंपनी के तौर पर जाएंगे msme में, तो वहाँ पे आपको पह जब आप अपने नाम को registration के लिए देंगे तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि ऑलरेडी वहाँ पे कितने लोग उस नाम से काम कर रहे हैं, तो आप उस नाम को फिर भी वहाँ से टैली कर सकते हैं।
तीसरा, आप ये कर सकते हैं कि आप आरएनआई की website पर चले जाएं, जो ऑफिशियली अखबारों को रजिस्टर्ड करती है, लेकिन ज़्यादातर नाम जो है उन्हीं से मिलते जुलते हो जाते हैं। तो अखबारों की ये जांच करने के लिए कि इस नाम से पहले से ही कोई अखबार तो नहीं चल रहा, आप एक बार आरएनआई की website पर जाएं, वहाँ पर आप रजिस्टर्ड टाइटल में जाएं और वहाँ उस नाम को डालकर सर्च करें। जब आप सर्च करेंगे तो आप अगर मान लीजिए आप वो नाम ऑलरेडी अखबार का है तो आपको अपने नाम में बदलाव करना पड़ेगा। ये तीसरा तरीका हो गया। और चौथा तरीका तो आप बहुत ही कॉमन है, जानते ही हैं, कोई भी टीवी चैनल देखेंगे तो आपको वहाँ पे news channel नज़र आ जाएगा कि इस नाम से ऑलरेडी news channel चल रहा है। तो नाम रखने के लिए सबसे पहले एकदम आपका यूनिक होना ज़रूरी है। यूनिक होना और आपके लक्ष्य से भरपूर होना, यानी कि जो नाम आप रखें उसके अंदर वो दिखाई देना चाहिए। तो नाम रखना है तो सोच समझ के तो रखना ही पड़ेगा, थोड़ा research तो आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप ये research वर्क नहीं करते हैं तो आपके सामने सबसे बड़ी समस्या ये होगी जो रजिस्टर्ड मीडिया है वो क्लेम कर देगा, या फिर जो पहले से इस चीज़ को कर रहा है वो क्लेम कर देगा। तो ये जब आपने एक बार अपने नाम की छानबीन कर ली, research कर लिया और उस नाम को रख लिया, तो अब आपकी जिम्मेदारी है कि आप उसको सुरक्षित कैसे कराएं। तो सबसे अच्छा तरीका यही है कि आपने एक बार तो msme करा लिया, दूसरा इसका ट्रेडमार्क करा सकते हैं। जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, इसको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहा जाता है, इसकी सेफ्टी के लिए भारत सरकार ने जो ट्रेडमार्क का अधिनियम है उसके अंदर आप रजिस्टर्ड कर सकते हैं। वहाँ पे भी बहुत सारी क्लास दी हुई है, कुछ मीडिया के लिए हैं, कुछ लीगल के लिए हैं, कुछ प्रोडक्ट्स के लिए हैं, अलग-अलग तरीके की क्लास एंड कैटेगरीज हैं। वहाँ पे आप अपने नाम को ट्रेडमार्क करा सकते हैं। उसके बाद आपका नाम आपसे कोई नहीं छीन सकता, फिर आप आराम से कह सकते हैं नाम में ही सब कुछ रखा है। तो ये वीडियो नाम रखने के बारे में था। मैंने ये इसलिए बनाया क्योंकि बहुत सारे लोगों ने बताया था कि उनके, उन्हें लोग धमकियां दे रहे हैं कि ये नाम ऑलरेडी चल रहा है, आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर आप इन सावधानियों और research वर्क के साथ नाम रखेंगे, आराम से काम कर पाएंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए उपयोगी रहेगा और वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।